Hello everyone, welcome to YouTube study. आज की इस वीडियो में यूपी बोर्ड class tenth and class twelfth के बच्चों को बताएंगे कि बोर्ड एग्जाम की जो कॉपी मिलती है उसका जो फर्स्ट पेज होता है यानी ऊपर वाला, जिसमें भरा जाता है रोल नंबर अंकों में, रोल नंबर शब्दों में, प्रश्न पत्र विषय और प्रश्न पत्र का संकेतांक जो भरा जाता है, परीक्षा का दिन, परीक्षा की पाली, केंद्र का नाम, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। एक एक पॉइंट को अच्छे से देख सकते हैं। यहाँ पर एडमिट कार्ड के साथ आपको बताएंगे कि एडमिट कार्ड अगर आपको मिलेगा तो कैसे वहाँ से लिखना है और पेपर का क्या संकेतांक होता है, सब कुछ इस वीडियो में आपको पूरा अंत तक देखते रहिए अगर आप बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो। क्योंकि देखिए बोर्ड एग्जाम में बच्चे सीख कर नहीं जाते हैं, काफ़ी बच्चे गलती कर देते हैं बोर्ड एग्जाम के फर्स्ट दिन, तो आपको ऐसा गलती नहीं करना है क्योंकि आज इस इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ कि आपको पहले ही जानकारी मिल जाए, तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखते रहिए, भले ही थोड़ा दस मिनट का वीडियो हो जाए या कम का बने। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल पर जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, वीडियो आपको मिलता रहेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैं बताने जा रहा हूँ, ये जो इंटरमीडिएट का लेवल का कॉपी है, ठीक ठीक है, इंटरमीडिएट के बच्चों का, क्लास टेंथ का भी बच्चों का सेम ऐसे ही आता है, ठीक है, तो उनमें कोई दिक्कत नहीं है, बस यहाँ से वो भी देख सकते हैं क्लास टेंथ के बच्चों को। और मैं हर एक सब्जेक्ट आपको मॉडल पेपर का सॉल्व करके और कॉपी पर ही बताने वाला हूं, तो चैनल पर जरूर जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब देख सकते हैं फर्स्ट नंबर इसमें क्या स्टेप भरा जाता है, छह स्टेप है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छह, यानी कि छह स्टेप है, इसमें छह स्टेप को पूरा भरना है, ठीक है। तो देख सकते हैं फर्स्ट नंबर में क्या भरना है कि परीक्षार्थी के अनुक्रमांक अंकों में, देखिए यहाँ पर अंकों में ऊपर भरना है न कि नीचे, ठीक है, लाइन के ऊपर भरना है। और परीक्षार्थी के अनुक्रमांक शब्दों में, तो ये ऊपर में भरते जाना है, शब्दों में लिखना है। देखिए अगर रोल नंबर आपका सात नंबर का, मतलब सात अंकों का बच्चों का रोल नंबर होता है, मतलब इसमें देखिए स्पेस काफी देकर, मतलब ज्यादा नहीं देना है, ऐसे लिखना है कि आपका इतना में हो जाए, ठीक है। काफी बच्चे गलती कर देते हैं, उनका जगह ही नहीं बचता है। और देखिए तीसरा नंबर है विषय एवं प्रश्न पत्र। तो देखिए विषय में यहाँ पर विषय भरना है, पहला नंबर क्या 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 भरना है पूरा भर के बताएंगे, और प्रश्न पत्र कौन सा ये भरना है तथा संकेतांक। तो देख सकते हैं प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक क्या भरना है ये सब कुछ बताएंगे। और चौथा नंबर लिखा है परीक्षा का दिन, तो आपको सेम बोर्ड एग्जाम में सेम यही कॉपी मिलेगा। और फाइव नंबर देख सकते हैं परीक्षा तिथि एवं पाली, तो ये भी भरना सिखाएंगे। और छह नंबर जो है केंद्र का नाम भरना है जहां पर आपका सेंटर गया है, एग्जाम देने जाएंगे, ठीक है, तो ये सब कुछ भरना सिखाएंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं परीक्षा कक्ष संख्या, मतलब किस कमरा में आपका रोल मतलब बैठे हैं, किस रूम में आप दे रहे हैं एग्जाम, यहाँ पर कक्ष संख्या भरना है। और परीक्षा निरीक्षक का पूरा नाम व हस्ताक्षर, जो आपका गाइड लेगा मतलब जो टीचर, वो यहाँ पर साइन करेगा, आपको नहीं करना है इसको टच। और यहाँ पर दिनांक आपको भर देना, फिलअप करना है। तो चलिए शुरू से अंत तक देखते रहिए। अगर आपको हैंड राइटिंग सुधारना है बोर्ड एग्जाम में अच्छा स्कोर करने के लिए, तो देखिए इसका मैं वीडियो बनाया हूँ, अभी तक तेरह लाख से अधिक बच्चे देख चुके हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहां से जाइए, बहुत अच्छे समझाएं हिंदी में तथा इंग्लिश में आपका हैंड राइटिंग अगर सुधारना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक है, वहां जरूर देख लीजिएगा। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर जो आपका है, देख सकते हैं परीक्षार्थी के अनुक्रमांक अंकों में, तो देख सकते हैं तो मान लीजिए कि आपका एडमिट कार्ड पर जो रोल नंबर है वही भरना है, तो कैसे भरना है? तो, तो मान लीजिए कि आपका रोल नंबर अंकों में इतना है, देख सकते हैं यहाँ पर जैसे मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, इक्कीस तेईस, अब यहाँ पर देख सकते हैं तीन सौ अठारह, ठीक है, तो दो दो चार दो छः एक सात। देखिए बोर्ड एग्जाम का जो क्लास टेंथ एंड क्लास ट्वेल्थ का जो रोल नंबर होता है सात अंकों का होता है, तो कितना पढ़ेंगे, इक्कीस लाख तेईस हजार तीन सौ अठारह अंकों में ऐसे लिख देना है। और ध्यान रखना है कि ओवर राइटिंग नहीं करना, यानी कि डबल इस पर पेन नहीं चलाना है, एक ही बार में सही से लिखना है। और इसको अब यहाँ पर देखिए परीक्षार्थी के अनुक्रमांक शब्दों में, तो शब्दों में कैसे लिखेंगे तो ध्यान दीजिएगा, इक्कीस लाख, तो यहाँ पर लिखेंगे इक्कीस, ठीक है, इक्कीस लाख, ठीक है, इक्कीस लाख। अब देखिए यहाँ पर तेईस हजार है ना, तेईस लिखिएगा, तेईस हजार। अब यहाँ पर देखिए तीन सौ अठारह, यहाँ पर तीन सौ, यहाँ पर लिखिएगा तीन सौ अठारह, ठीक है, अठारह, इस तरीके से लिखना है, ओवर राइटिंग आपको नहीं करना है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए क्या लिखा है इसमें, अब यहाँ पर तीसरा नंबर लिखा है विषय एवं प्रश्न पत्र तथा संकेतांक। तो विषय क्या है आपका, मान लीजिए कि हिंदी का है, तो यहाँ पर हिंदी लिख दीजिएगा ऐसे, ठीक है, हिंदी लिख देंगे। अब देखिए हिंदी हो गया, प्रश्न पत्र, तो यहाँ पर लिखना है आपको केवल प्रश्न पत्र, ध्यान दीजिएगा केवल हिंदी का होता है तो केवल प्रश्न पत्र, ध्यान दीजिएगा प्रश्न पत्र, ठीक है, इस तरीके से आपको लिख देना है। अब देखिए यहाँ पर लिखा है प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक, तो यहाँ जो आपका मान लीजिए कि क्लास टेंथ का बच्चों का है और क्लास ट्वेल्थ का भी होगा तो सेम ऐसे ही भरना है। तो ये देखिए ये जो है 801 एम बी कोड का, यही है, यही मतलब कि संकेतांक है पेपर का, तो 801 I am B ऐसे लिख देना है। यहाँ पर देखिए क्या लिखना है, ध्यान दीजिएगा, 801 और एम बी जो आपका पेपर मिलेगा वहां पर वही यहाँ पर फिलअप कर देना है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर फोर नंबर क्या लिखा है यहाँ पर कि परीक्षार्थी का दिन, यहाँ पर मतलब परीक्षा का दिन, सॉरी परीक्षा का दिन भरना है, ठीक है। तो मान लीजिए कि आपका परीक्षा है शनिवार को, तो यहाँ पर 24 अप्रैल से एग्जाम स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर मान लीजिए कि परीक्षा का दिन है शनिवार, ठीक है, शनिवार, यहाँ पर शनिवार ऐसे लिख दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए परीक्षा तिथि एवं पाली, तो परीक्षा तिथि आपका कौन सा है उस दिन, तो परीक्षा 24 अप्रैल, ठीक है, यानी कि चौथा महीना में चला गया है। और यहाँ पर देखिए 2000 ऐसे लिख दीजिएगा 21। और पाली, पाली पूछा है तो यहाँ पर लिख देंगे प्रथम पाली होगा तो प्रथम, 10 वालों को प्रथम पाली में पड़ता है और 12 वालों का द्वितीय में, तो यहाँ पर प्रथम होगा तो प्रथम लिख लीजिएगा और अगर बच्चे ट्वेल्थ के होंगे तो यहाँ पर द्वितीय लिखिएगा, ठीक है, ऐसे। ये प्रथम टेंथ वालों का होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, केंद्र का नाम। तो देखिए एडमिट कार्ड आपको ऐसे निकालना है और केंद्र का नाम एडमिट कार्ड पर लिखा होगा, विद्यालय का नाम, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ऊपर लिखा है परीक्षा केंद्र का नाम, जहाँ पर आपका परीक्षा केंद्र गया है वहाँ पर, जैसे कि ये कोड पूरा लिखना होता है, कोड लिखा है ना पूरा ऐसे, तो मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, जैसे कि आपको यहाँ पर जैसे लिख दे रहा हूँ, जैसे कोड लिखा था इसमें बारह जीरो एक पाँच ऐसे, ठीक है। और जो आपका जहाँ पर जाएगा तो वहाँ पर जान ही रहे हैं, एडमिट कार्ड में पूरा जो लिखा होगा वहाँ पे ये पूरा नोट कर देना है, ठीक है। जैसे इतना कोड महात्मा महात्मा गांधी, ठीक है, महात्मा गांधी जो भी होगा, जो मैं अपने से ये लिख दिया, ठीक है। इस तरीके से आपको ये लिख देना है, महात्मा इतना जीरो बारह जीरो एक पाँच महात्मा गांधी कॉलेज। अब जो भी होगा उस सेंटर का नाम वो लिख दीजिएगा, मैं एक यहाँ पे गाइड दे रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए परीक्षा कक्ष संख्या, जिस रूम में आप पेपर दे रहे हैं, यहाँ पर मान लीजिए कि चार नंबर में है या पाँच नंबर में, यहाँ पर पाँच ऐसे लिख देंगे, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, कक्ष निरीक्षक का पूरा नाम वो स्पष्ट हस्ताक्षर। तो यहाँ पर आपको कुछ भी छूना नहीं है, टच नहीं करना है, ठीक है, ध्यान में रखना है। ये आपको जो गाइड लिया होगा वही भरेगा। और फाइव नंबर में लिखा है, यहाँ पर देखिए दिनांक लिखा है, जिस दिन आपका पेपर है, हिंदी का चौबीस तारीख को है तो चौबीस ऐसे लिख लीजिएगा, चौथा महीना और 2021 इस तरीके से लिख देना है। और कुछ भी इसमें आपको टच नहीं करना है, बस इतने ध्यान से देख लीजिए। फर्स्ट नंबर में आपका परीक्षार्थी का अनुक्रमांक अंकों में लिखना है और हिंदी में ध्यान दीजिए कि ऐसे लिखना है, ऐसे। कुछ बच्चे क्या करते हैं, इक्कीस तेईस तीन सौ तीन एक आठ ऐसे लिखते हैं तो गलती हो जाता है, उस तरीके से नहीं भरना है आपको, ऐसे लिखना है दहला करके इक्कीस लाख तेईस हजार तीन सौ अठारह। और ऐसे विषय में लिख दीजिएगा हिंदी प्रश्न पत्र में केवल प्रश्न पत्र भरना है और प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक आठ सौ एक एम बी ऐसे भर देना है। परीक्षा का दिन में शनिवार जैसे जो भी दिन हो, जिस दिन एग्जाम हो ऐसे भरना है, ठीक है। मैं यहाँ पर एक मतलब तरीका बता रहा हूँ कि ऐसे ही करना है। परीक्षा तिथि एवं पाली में जो भी है आप समझ ही रहे हैं, इस तरीके से भरना है। और केंद्र का नाम जो आपको एडमिट कार्ड पर दिया होगा सेम वही यहाँ पर फिलअप करना है। और जो परीक्षा कक्ष जिस परीक्षा दे रहे हैं वो रूम नंबर यहाँ पर लिख देना है और ये छोड़ देना है, आपको कुछ भी इसमें फिलअप नहीं करना है। और इसके बाद जो दिनांक है जिस दिन एग्जाम है यहाँ पर बस इतना लिखना है। और इधर देखिए ये जो है आपको इसमें थोड़ा सा भी टच नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि ये जो बोर्ड एग्जाम जब ये आप दे देते हैं कॉपी, तो बोर्ड एग्जाम जब कॉपी चेक होती है तो आप किस किस प्रश्न में मतलब किस खंड में किस प्रश्न से कितने नंबर के किए हैं, यहाँ पर वो उसी को जो एग्जामिनर होगा कॉपी चेक करने वाला वो यहाँ पर फिलअप करता है। इस पर कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है आपको, ठीक है। और आपको मैं अगली वीडियो में लाऊंगा मॉडल पेपर सॉल्व करके ऐसे ही कॉपी पे प्रश्नोत्तर संख्या कैसे डालना है, क्वेश्चन कैसे डालना है, किधर रफ कार्य करना है, सब कुछ अगले वीडियो में बताएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर बच्चों को शेयर करते हैं तो हर एक वीडियो मैं लाने वाला हूं इस चैनल पे। जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट में जाकर कमेंट कीजिए। ला रहे हैं next video. Thanks for watching.